जम्मू कश्मेर के अनंतिनाग में मुढभेर में वीरगती को प्राप्थ हुए मेजर आश्चिस का पार्थिव शरीर उनके पानिपत के आवास पर लाया गया है जहां अंतिम दर्शन के लिए जैन सहलाब उमर बड़ा जिसके बाद सैन अधिकारी और परिवारवले मेजर के पार्थिव शरीर को लेकर गाओं विंज हौल के लिए रवाना हुए जहां आज उनका अंतिम संसकार होगा पिता लाल चंद, मा कमला, पत्नी जोती और तीनों बहनों अंजू, सुमन और मम्ता का रो रो कर बुरा हाल था पुरा गाओं मेजर के स्वागत के लिए तयार है गाओं के युआ मोटरसाइकोर के जथे के साथ पार्थो शरीर के आगे जलूस के रूप में चल रहे है इसके अलावा मुखे गलियों में तीरंगा लगाए गया है अलग-अलग अस्थानों पर फूलों की वर्शा हो की जा रही है परजनों के चेरे पर जहां बेटे को खोने का गम है वहीं देश के लिए शहीद होने पर गर्व का एहसास भी नजर आया इससे पहले शहीद मेजर आशिस धौन्चक के सेक्टर साथ इस्तिक्राय के मकान में गुरुवार की सुबा से ही शोक व्यक करने वालों का ताता लगा रहा इस दौरान पूरा मकान महिलाओं और पुरिशों से भर गया बदादी की मेजर आशिस के शहादत की जानकारी लगने पर कोई भी अपने आशू रोक नहीं पाया पानिपट शहर विधायक प्रमोध विज मेर और नितकोर एस्टियम मंदीप सिंग तैसिलदार विरेंदर गिल ने पहुचकर परिवार को धादस बढ़ाया पुर्व वित मंत्री कैप्टन अभीमन्यू के छोटे भाई मेजर सत्पाल सिंग संधू और उनके चचेरे भाई प्रवीन संधू परिवार सहीत पहुचे बढ़ाया जा रहा है कि आशिस की पत्नी जोती पुर्वित मंत्री कैप्टन अभीमन्यू की नजदिकी रिष्टदार से है परिवार के लोग वेरवार की शाम तक पार्थि शरीर पानिपत पहुचने की आस लगा हुए थे लेकिन ये संभो नहीं हो सका मेजर सत्पाल सिंध संधू ने सिने के अधिकारियों से भी इस विशे में बात की उन्होंने उनके पिता लालचंद और चचेरे भाई मेजर विकास से बात्चित की और उनको धानस बढ़ाया उन्होंने इसके बाद परिवार की बाकिर सदस्सों से बातचित की पिता लाल्चन पूरे दिन लोगों से घिरे बैठे रहे दो पहर बाद बाहर निकले तो हर नज़र उनकी तरफ थी वे बोले कि सब कुछ होकर भी कुछ नहीं दिखाय दियता उन्होंने कहा कि चार दिन पहले ही बेटे आशिस से बात हुई थी उसने अधिकतर समय मकान के काम के बारे में ही बात चित की वैसे तो अकसर बात होती थी लेकिन उस दिन उनकी बातों को सुनने का भी मन कर रहा था मुझे नहीं पता था कि आनुहोनी ये दिन दिखा देगी वीडियो डिस्क अमरुजाला डॉट कॉम अमरुजाला अब आपके टीवी पर भी अपने स्मार टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें अमरुजाला चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताजा खबरें वो भी HD क्वालिटी में और हाँ बैल आइकन दमाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर आमारुजाला निश्पक्ष निर्भी निरंदर